जादुई तोता। एक जंगल में मिट्ठू नाम का एक तोता रहता था। वह किस्मत का बहुत धनी था। के पास ही एक गांव में एक गरीब परिवार रहता था। उस परिवार में रामू, उसकी पत्नी लीला और उनका एक बेटा चिंटू रहता था। एक दिन मिट्ठू तोता उड़ते उड़ते उस गरीब परिवार में पहुंचा, जहां उसने खिड़की में से अमरूद देखे और वह कहता है,
अरे वाह, अमरूद, आज तो मैं पेट भर के खाऊंगा।
और वह आराम से बैठकर अमरूद खाने लगता है। तभी वहाँ लीला आ जाती है और उसे देखकर गुस्से में कहती है,
चल भाग यहाँ से, ना जाने कहाँ से आ जाते हैं, मैं तो परेशान हो जाती हूँ, भाग यहाँ से चल।
मिट्ठू तोता उड़ते उड़ते कहता है,
अमरूद खाया बड़ा मजा आया, अमरूद खाया बड़ा मजा आया।
और वापस से अपने पेड़ पर जाकर बैठ जाता है। अगले दिन से उस परिवार में तरक्की होने लगती है और काम भी बहुत अच्छे से चलने लगता है। एक दिन रामू और लीला आपस में बातें कर रहे होते हैं।
आजकल बहुत तरक्की हो रही है, काम भी बहुत अच्छा चल रहा है।
कहा जी आपने, हमारे परिवार को नज़र ना लग जाए।
पापा पापा, मुझे नए खिलौने चाहिए, मेरे सभी दोस्तों के पास है।
हाँ हाँ बेटा, मैं ज़रूर लाऊंगा।
चिंता मत करो बेटा, पापा ले आएंगे।
तभी मिट्ठू तोता अमरूद खा रहा होता है।
टे टे यम यम।
उसकी आवाज़ सुनकर लीला वहाँ आ जाती है और उसे फिर से भगाने लगती है।
ओहो, ये तोता फिर आ गया, कितना परेशान करता है, जा यहाँ से, चल जा, भाग भाग।
तोता वहाँ से भागने लगता है।
अमरूद खाया, बड़ा मजा आया।
अगले दिन लीला तोते को भगाने के लिए पिंजरे में अमरूद रख देती है। मिट्ठू तोता आता है और अमरूद देखकर वह बहुत खुश होता है और अमरूद को खाने लगता है। खुद को पिंजरे में देखकर तोता चिल्लाने लगता है,
बचाओ बचाओ।
अगले दिन लीला तोते को ले जाकर बाहर छोड़ आती है। मिट्ठू तोता झट से उड़ जाता है और वापस से जाकर जंगल में अपने पेड़ पर बैठ जाता है। मिट्ठू तोता के जाने के बाद उस घर से तरक्की भी जाने लगती है और काम भी कम चलता है और वह फिर से गरीब हो जाते हैं।
क्या हो रहा है जी, अब तक तो सब कुछ अच्छा चल रहा था।
लगता है भगवान हमसे रूठ गए हैं।
लगता है मुझे खिलौने भी नहीं मिलेंगे।
अगले दिन मिट्ठू तोता वापस से आता है।
वापस आया, वापस आया, अब मैं जमकर अमरूद खाऊंगा। यम यम।
तभी लीला रसोई में आती है और फिर से गुस्सा करने लगती है।
एक तो पहले से घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, ऊपर से तोता मुझे परेशान करता रहता है। भाग यहाँ से, चल चल भाग।
मिट्ठू तोता उड़कर कोने में कहीं छुप जाता है। धीरे धीरे उस घर में फिर से तरक्की होने लगती है, काम खूब ज़ोरों से चलने लगता है। अगले दिन लीला फिर से मिट्ठू को अमरूद खाते हुए देखती है और उसे वहाँ से भगा देती है। लीला दोबारा से पिंजरा ले आती है और कहती है,
अब देखती हूँ कैसे नहीं भागता है तू।
मिट्ठू तोता आता है और दोबारा से पिंजरे में फंस जाता है।
ये लोग आखिर चाहते क्या हैं? सिर्फ अमरूद ही तो खाता हूँ।
तभी रामू वहाँ आता है और कहता है,
ओहो, ये तोता कितना ज़िद्दी है।
कहकर पिंजरे का दरवाज़ा खोल देता है। मिट्ठू तोता भागते भागते कहता है,
अब मैं यहाँ पर कभी नहीं आऊँगा।
मिट्ठू के जाते ही वे दोबारा से गरीब हो जाते हैं। रामू कहता है,
मिट्ठू तोता आता है तो तरक्की भी होती है, मिट्ठू तोता चला जाता है तो तरक्की भी चली जाती है।
अगली बार मिट्ठू तोता आएगा तो मैं उसे कहीं नहीं जाने दूंगी।
तीनों लोग उसका रोज़ इंतज़ार करने लगते हैं।
मिट्ठू तोता कब आएगा?
हाँ हाँ, कब आएगा?
पता नहीं कब आएगा।
मिट्ठू तोता फिर कभी वापस नहीं आता है। हमें कुछ चीज़ों की अहमियत तब पता चलती है जब हम उन्हें खो देते हैं।